कथा साहित्य में आपका स्वागत है आहिये आज सुनिये रभींदर नाथ टैगोर्ची की लिखी कहानी खोया हुआ मोती मेरी नौका ने स्नान घाट की टूटी फूटी सीडियों के समीब लंगर डाला सुर्यास्त हो चुका था नाविक नौका के तक्ते पर ही मगरिब सुर्यास्त की नामास अधा करने लगा प्रतेक सच्दे के पश्चात उसकी काली छाया सिंदूरी आकाश के नीचे एक चमक के समान खिंचाती नदी के किनारे एक जीन शीन इमारत खड़ी थी जिसका छज्जा इस प्रकार जुका हुआ था कि उसके गिर पढ़ने की हर घड़ी भारी शंका रहती थी उसके द्वारों और खिड़कियों के किवार बहुत पुराने और धीले हो चुके थे चहुँ और शुन्यता च्छाई हुई थी उस शुन्य वातवरण में सहसा एक मनुष्य की आवास मेरे कानों में सुनाई पड़ी और मैं काप उठा मैंने गर्दन घुमा कर देखा तो एक पीले, लंबे और वृत्य मनुष्य की शकल दिखाई पड़ी जिसकी हड़िया निकली हुई थी दुर्भागे के लक्षन सीर से पैर तक प्रकट हो रहे थे वो मुझसे दो चार सीरियां उपर खड़ा था सिल्क का मैला कोट और उसके नीचे एक मैली सी धोती बांधे हुए उसका निर्बल शरीर उत्रा हुआ मुख और लड़कडाते हुए कदम बता रहे थे कि शुधा पेड़ित मनुष्य को शुद्वायू से अधिक भोजन की अवशकता है मैं रांची से आ रहा हूँ यह सुनकर वो मेरे परापर उसी सीड़ी पर आ बैठा और आपका काम वेपार करता हूँ काहे का इमारती लकडी, रेशम और त्रिफला का आपका नाम क्या है? एक चंड सोचने के बाद मैंने उसे अपना एक बनावटी नाम बता दिया किन्तु वो अब मुझे एक टक देख रहा था परन्तु आपका यहां आना कैसे हुआ? केवल मनुरंजन के लिए या वायू परिवर्तन के लिए? मैंने कहा वायू परिवर्तन के लिए यह भी खोब गही मैं लगभग छे वर्ष से प्रति दिन यहां की ताजी वायू पेट भर कर खा रहा हूँ और साथ ही पंदरा ग्रेन कोनैन भी परन्तु अंतर कुछ नहीं हुआ कोई लाब दिखाई नहीं देता किन्तु रांची और यहां की जलवाईयों में तो प्रित्वी और आकाश का अंतर है इसमें संदेह नहीं किन्तु आप यहां ठहरे कि स्थान पर हैं क्या इसी मकान में? संभवतह उस व्यक्ति को संदेह हो गया था कि मुझे उसके किसी गड़े हुए धन का कहीं से सुराक मिल गया है और मैं उस थान पर ठहरने के लिए नहीं बलकि उसके गड़े हुए धन पर अपना अधिकार जवाने आया हूँ मकान की भलाई बुराई के संबंद में एक शब्द तक कही बिना उसने अपने उस मकान के स्वामी की पंदरा साल पूर्व की एक कथा सुनानी आरंब कर दी उसकी गंजी खोपड़ी में गहरी और चमकदार काली आखे मुझे कॉलरीस के पुराने नाविक का स्मरण करा रही थी वो एक स्थानिय स्कूल में अध्यापक था नाविक ने समाज से निवृत होकर रोटी बनाने अरंब कर दी सुर्यास्थ होने के समय आकाश के सिंदूरी रंग पर अधिकार जमाने वाली अंधेरी में वह खंडर भवन एक विच्चित्र सा भ्यावे द्रिश्य परदर्शित कर रहा था मेरे पास सीड़ी पर बैठे हुए उस दुबले और लंबे स्कूल मास्टर ने कहा मेरे इस काव में आने से लगभग दस साल पूर्व एक व्यक्ति भनी भूशन सहाए इस मकान में रहता था उसका चाचा दुर्गा मोहन बिना अपने किसी उत्राधिकारी के मर गया जिसकी संपून संपत्ति और विस्रित व्यपार का अकेला वही अधिकारी था पास्चाते शिक्षा और नई सभ्यता का भूद भनी भूशन पर सवार था के अवशक्ता नहीं कि ये लोग उनके साथ कोई व्यपारिक रियायत देने के रवादार ना थे वे भली भाती जानते थे कि भड़ी भूशन आखिर को नए बंगाल की वायूं में सांस ले रहा है इसके अत्रिक्त एक और बला उसके सिरपर सवार थी अर्थार्थ उसकी पतनी परम सुंदरी थी यह सुंदर बला और पाश्चात्य शिक्षा दोनों उसके पीछे ऐसी पड़ी थी कि तोबा भली खर्च सीमा से बाहर तनिक शरीर गरम हुआ और जट सरकारी डॉक्टर खट-खट करते आप पहुंचे विवा संभावता आपका भी हो चुका है आपको भी वास्तव में यह अनुभव हो गया है कि इस्त्री कठोर सुभाव वाले पती को सर्वदा पसंद करती है वो अभागा व्यक्ति जो अपनी पतनी के प्रेम से बंचित हो यह ना समझ बैठे कि वो इस संभत्ती से माला माल नहीं या सौंदरे से वंचित है विश्वास कीजिए वो अपनी सीमा से अधिक कोमल प्रकृती और प्रेम के कारण इसी दुर्भागे में भसा हुआ है मैंने इस विशे में खूब सोचा है और इस तथे पर पहुचा हूँ और यह है भी ठीक पूछें क्यों लीजिए इस प्रशन का संग्षिप्त और विस्तृत उत्तर इस प्रकार है यह तो आप अवशे मानेंगे कि कोई भी व्यक्ति उस समय तक वास्त्विक प्रसंता प्राप्त नहीं कर सकता जब तक कि उसे अपने जन्म जात्विचार और सौभाविक योगताओं को परकट करने के लिए एक विस्तृत छेत्र प्राप्त ना हो हिरन को आपने देखा है वो अपने सींगों को वरिक्ष से रगड़कर आनंद प्राप्त करता है नर्म और नाजुक केले के खंबे से नहीं स्रिस्टी के आरंभ से ही नारी चाती इस जंगली और कठोर सौभा पुरुष को जीतने के लिए विशेश ठंग सीखती चलिया रही है यदि उसे पहले ही से आग्यकारी पती मिल जाए तो उसके वे आकर्षक हतकंडे जो उसकी मा और दाधियों से बपौती रूप में मिले है और लंबे समय से निरंतर चलते रहने के कारण सीमा से अधिक सत्य भी सिद्ध हुए है नाकेवल बेकार रह जाते है बलकि इस्त्री को भार सुरूप मालूम होने लगते है इस्त्री अपने आकर्षक सौंदरे के बल पर पुरुष का प्रेम और उसकी आग्यकारिता प्राप्त करना चाहती है किन्तु जो पती स्वैम ही उनके सौंदरे के सामने जुख जाए वो वास्तव में दुर्भाकेशाली होता है और उससे अधिक उसकी पतनी वर्तमान सभ्यता ने इश्वर प्रदत उपहार अर्थात पुरुष की सुंदर कठोड़ता उससे चीन ली है पुरुष ने अपने निर्बलता से इस्त्री के दामपत्य बंधन को बड़ी सीमा तक डिला कर दिया है मेरी इस कहानी का अभागा फणी भूषन भी इस नवीन सभ्यता के चलना से चला हुआ था और यही कारण था कि ना वो अपने वैपार में सफल था और ना ग्रहस्त जीवन से संदुष्ट फणी भूषन की पत्नी मनी मलिका को प्रेम और विलास सामगरी बे मांगे मिली थी उसे सुन्दर और बहुमुल्य साडियों के लिए अनुने विनय तो क्या पती से कहने की अवशक्ता ना होती थी सोने के आभूषनों के लिए उसे जुगना ना पड़ता था इसलिए उसके इस्त्रियोचित सभाव को आग्या देने वाले स्वर का जीवन में कभी आभास ना हुआ था यही कारण था कि वो अपनी प्रेम मई भावनाओं में आवेश की स्थिती उत्पन ना कर पाती थी उसके कान लो स्विकार करो के मधूर शब्दों से परिचित थे किंदो उसके होंट लाओ और दो से सर्वथा आपरिचित उसके सीधे सभाव का पती इस मिथ्या भावना की कहावत से प्रसन था कि कर्म किये जाओ फल की कामना मत करो तुम्हारा परिश्रम कभी अकारत नहीं जाएगा वो इसी मिथ्या भावना के पीछे हाथ पैर मारे चा रहा था परिणाम यह हुआ कि उसकी पत्नी उसे ऐसी मशीन समझने लगी जो बिना चलाये चलती है स्वैम ही बिना कुछ कस्ट किये सुंदर साणियां और बहु मुल्या भूशन बनाकर उसके कदमों पर डालती रहती उसके पुर्जे इतने शक्तिशाली और टिकाओ थे कि कभी भी उसको तेल देने की अवशकता ना होती भनी भूशन के जन भूमी और रहने का स्थान समी भी एक दिहात का गाओं था किन्तु उसके चाचा के वेपार का मुख्य स्थान यही शहर था इसी कारण उसकी आयों का अधिक भाग यहीं व्यतित हुआ था वैसे मा मर चुकी थी किन्तु मौसी और मामिय आदी इश्वर की कृपा से फिद्धमान थी परन्तो वो विवा के बाद ही फोरण मनी मालिका को अपने साथ ले आया उसने विवा अपने सुक के लिए किया था ना कि अपने संबंधियों की सिवा के लिए पत्नी और उसके अधिकारों में पृत्वी आकाश का अंतर है पत्नी को प्राप कर लेना और फिर उसकी देखभाल करना उसको अपना बनाने के लिए काफी नहीं हुआ करता मनी मालिका सोसाइटी की अधिक भक्त ना थी इसलिए वेर्थ का खर्च भी ना करती थी बलकि इसके प्रतिकूल बड़ी साबधानी रखने वाली थी जो उपहार भणी भूशन उसको एक बार ला देता फिर क्या मजाल कि उसको हवा भी लग जाए वो साबधानी से सब रख दिया चाता कभी ऐसा नहीं देखा गया कि किसी पड़ोसिन को उसने भोजन पर बुलाया हो वो उपहार या भेंट लेने देने के पक्ष में भी ना थी सबसे अधिक आश्चरे की बात यह थी कि 24 साल की आयू में भी मनि मालिका चोधा वर्ष की सुन्दर युगती दिखाई देती थी ऐसा प्रतीत होता मानो उसका रूप लावर्ने केवल स्थाई ही नहीं बलकि चिर स्थाई रहने वाला है मनि मालिका के पार्शव में हिर्द्यना था बर्व का टुकड़ा था जिस पर प्रेम की तनिक भी तपन ना पहुँची थी फिर वह पिघलता क्यों और उसका यौवन ढलता किस परकार जो व्रिक्ष पत्तों से लदा होता है प्राय फल से वंचित रहता है मनि मालिका का सौंदर्य भी फल हीन था वो संदान हीन थी रख रखाव और व्यक्तिगत देख रेक करती भी तो काहे की उसका सारा ध्यान अपने आभूशनों पर ही केंद्रित था संदान होती तो वसंद की मीठी मीठी धूब की भाती उसके बरफ के हिरिदे को पिघलाती और वह निर्मल जल उसके दमपत्य जीवन के मुर्जाय हुए वरिक्ष को हरा कर देता मनी मलिका ग्रहस के काम काज और परिश्रम से भी नाकतराती थी जो काम वो स्वयम कर सकती उसका पारिश्रमिक देना उसे खलता था दूसरों के कस्ट का न उसे ध्यान था और ना नाते रिष्टेदारों की चिंता उसको अपने काम से काम था इस शांत जीवन के कारण वो स्वस्थ और सुखी थी ना कभी चिंता होती थी ना कोई कस्ट प्राया पती इसे संतोष तो क्या सौभागे समझेंगे क्योंकि जो पतनी हर समय फर्माईशे लेकर पती की छाती पर चड़ती रहे वो सारे ग्रहस्त के लिए एक रोग सिद होती है कम से कम मेरी तो यही सम्मती है कि सीमा से बढ़ा हुआ प्रेम पतनी के लिए संभवते गौरव की बात हो कि दूपती के लिए एक विपत्ती से कम सोचिये तो सही कि क्या पुरुष का यही काम रह गया है कि हर समय यही तोलता जोकता रहे कि उसकी पतनी उसे कितना चाहती है मेरा तो यह द्रिष्टिकोन है कि ग्रहस्त का जीवन उस समय अच्छा वितीत होता है जब पती अपना काम करे और पतनी अपना इस्त्री का सौंदर्य और प्रेम यानि तिर्या चरित्र पुरुष की बुद्धी से परेकी चीज है केंतो इस्त्री पुरुष के प्रेम के उतार चड़ा और उसके निवना धिक अंतर को गंभीर दिष्टि से देखती रहती है वो शब्दों के लहजे और चिपी हुई बात के अर्थ को जट अलग कर लेती है इसका कारण केवल यह है कि जीवन के वैपार में इस्त्री की पुँझी केवल पुरुष का प्रेम है यहे उनके जीवन का एक मात्र सहारा है यदि वो पुरुष की रूची के वायू के प्रवा को अपनी जीवन नईया के वितान से स्परश करने में सफल हो जाए तो विश्वस्त तहा नईया भिप्राय के तठ तक पहुंचाती है इसी लिए प्रेम का कल्पना यंत्र पुरुष के हृदे में नहीं इस्त्री के हृदे में लगाया गया है प्रकरती ने पुरुष और इस्त्री की रूची में स्पस्ट रूप से अंतर रखा है किन्तु पाश्चात्य सभ्यता इस इस्त्री पुरुष के अंतर को मिटा देने पर तोली हुई है अनारी करम छेतर को अपने जीवन का आनंद समझने लगे हैं। इसलिए यह कठिन हो गया है कि विवा के समय कोई यह कह सके कि वधु इस्त्री है या इस्त्री नुमा इस्त्री पुरुष। मरदाना है या जनाना। मैं बहुत देर से आपको शुश्क बातें सुना रहा हूँ। परंतो किसी सीमा तक छमा के योके भी हूँ। मैं अपनों से दूर निर्वासित जीवन वैदीद कर रहा हूँ। मेरी दशा उस तमाशा देखने वाले दर्शक के समान है जो दूर से ग् से लाग उठाकर केवल उसके लिए कुछ सोच सकता हूँ। इसलिए दामपत्य जीवन पर मेरे विचार अत्यत गंभीर हैं। मैं अपने शिश्यों के सम्मुक तो वह विचार प्रकट नहीं कर सकता। इसी कारण आपके सामने प्रकट करके अपने हिते को हलका कर रहा हूँ आपकाश के समय इन पर विचार करें। बच्चे के समान थी जो रो रहा था और नहीं जानता कि उसके हिर्दे में कोई इच्छा है या नहीं। अपनी जीवन संगनी के हिर्दे के स्निहे रिक्त स्थान को वो सुनहरे और मुलेवान आभुशनों तथा इसी प्रकार के अन्य उपारों से भड़ देना चाहता उसका चाचा दुरगा मोहन दूसरी तरहां का व्यक्ती था, वो अपनी पतनी के प्रेम को किसी भी मूले पर क्रे करने के पक्ष में ना था और ना ही वो प्रेम के विशे में चिर्चिडे सौभाव का था। फिर भी अपनी जीवन संगनी के प्रीम की प्राप्ती के लिए भाकेशाली था, जिस परकार एक सफल दुकानदार को कहीं तक बे लिहाज होना अवश्चक है, ठीक उसी परकार एक सफल पती बनने के लिए पुरुष को कहीं तक कठोर सौभाव बन जाना भी अतिय अवश्चक है, सानुरोध आपको मैं सीख देता हूँ. ठीक उसी समय गीदणों की चीक पुकार जंगल में सुनाई दी, ऐसा ग्यात होता था कि या तो वे उस स्कूल के अध्यापक के दामपत्य जिवन के मनुविज्यान पर घिनोना परिहास कर रहे हैं, या भड़ी भोशन की कहानी के प्रवाह को कुछ चाणों के लिए उस चीक पुकार से रोक देना चाहते हैं, फिर भी बहुत जल्दी वेह चीक पुकार रुक गई, और पहले से भी गहन अंधेरी और शुन्यता वायू मंडल पर छा गई, किन्तु स्कूल के अध्यापक ने पुनह कता आरंब की, सहासा फणी भूशन के बड़े वैवसाय में के लिए बाजार में साख रखना कठिन कर दिया, यदि किसी प्रकार कुछ दिनों के लिए वो एक बड़ी पुंजी प्राप्त करके मंडियों में फैला सकता, तो संभव था कि बाजार से माल को ना खरीदने के तोफान से बच निकलता, किन्तु इतनी बड़ी रकम का तुर हनिय हानी पहुशती, यदि पत्र वेवार से भुकतान का धंग करता, तो रुका या परचे के बिना संभव ना था, और इससे उसकी ख्याती को बहुत बड़ा आघात पहुशने की संभव ना थी, केवल एक युकती थी कि पत्नी के आभुशनों पर रुप्या प्राप्त क दिया जाए, और यह विचार उसके हिर्दे में द्रड हो गया, भनी भुशन मनी मलिका के पास गया, परन्तु वो ऐसा पत्ती ना था कि पत्नी से सपस्ट और सबलता से कह सके, दुर्भा के अवश उसे अपनी पत्नी से उतना घनिस्ट प्रेम था, जैसा कि उपन्यास के कि इसी नायक को नायका से हो सकता है, सूर्य का अकर्शन प्रित्वी पर बहुत अधिक है, किन्तु अधिक प्रभावशाली नहीं, यही दशा भनी भुशन के प्रेम की थी, उस प्रेम का मनी मलिका के हिल्दे पर कोई प्रभाव ना था, किन्तु मरता क्या ना करता, आर्ति प्रोनोट, कर्जे का कागस, बाजार के उतार चड़ाव की दशा, इन सब बातों को कमपित और अस्वभाविक स्वर में फणी भूशन ने अपनी पतनी को बताया। पतनी काने ना हा कही और ना ना, और ना उसके मुख से कुछ ग्यात होता था, उस पर गहरा मौन चाया हुआ था, भणी भूशन के हृते को गहरा आगात पहुचा, किन्तु उसने प्रकट ना होने दिया, उसमें पुरुशुं कासा वह सहसना था, कि प्रतेग वस्तू का वो प्रतिदिन निरक्षन करता, उसके इंकार पर उसने किसी प्रकार की चिंदा प्रदर्शित ना की, वो ऐसी विचारों का व्यक्ति था, कि प्रेम के जगत में शक्ति और आधिक्ये से काम नहीं चल सकता, इसलिए निराश होकर रुपे की प्राप्ति के लिए युक्तियां स गंभीर अध्यन नहीं कर सकता, यदि पति कुछ गंभीर व्यक्ति हो, तो पत्नी के चरित्र के कुछ भाग उसकी तीक्षन द्रिष्टी से बचा कर जान लेता है, संभवता यह सत्य है कि मने मलिका ने भणी भूशन को अच्छी तरह ना समझा, एक पास्चात्य व्यक्ति क व्यक्तित्व मुर्ख हिस्त्री के अंध्विश्वास जैसे जीवन और उसकी समझ भूश से प्राय उंचा होता है, वो स्वैम हिस्त्री की भाती एक रोमान्शकारी व्यक्तित्व बनकर रह जाता है, और इसी कारण पुरुश की उन दशाओं में से किसी में भी भणी भू ये तूर के रिष्टे से चचेरा भाई था, और फणी भूशन के वैपार में एक आसामे की देख रेक पर नुक्त था, योगिता के कारण नहीं, बलकि रिष्टेदारी के जोर पर वो उस आसामे पर अधिकार जमाय हुए था, काम की चतुराई के कारण नहीं, बलकि रिष अंत में पूछा, क्या करूं, नेक सलाह दो, मधू ने पुति मता और दूर दर्शिता के धंग से सिरहला कर कहा, मेरा माथा ठनकता है, इस मामले में कुशल दिखाई नहीं देती, भणी भूशन को रुपया तो मिलने से रहा, अंत में तुम्हें आभूशनों से भी हाथ ध होने पड़ेंगे, सांसारिक समस्याओं और पुरुष्ट अथा नारी के संबंध में, जो मनि मलिका के अपने व्यक्तिकत विचार थे, उनके प्रकाश में मधू के निकाले हुए परिणाम का प्रथम भाग, संभावित और दूसरा सत्य मालुम होता था, विश्वास उसके हृते से चाता रहा था, संदान उसके थी ही नहीं, बाकी रहा पती, वो किसी गिंती में ही ना था, अतहे उसका संपून ध्यान अपने आभुशनों पर केंद्रित था, इनी से उसके हृते की प्रसनता थी, यही उसको संदान के समान प्रिय थे, संदान को मा से छीन फिर देखिए, ममता की क्या दशा होती है, यही दशा मनी मलिका की थी, उसका यह विचार था, कि उसके आभुशन पती के मनसुबों की भेट हो जाएंगे, फिर मुझे क्या करना चाहिए, अभी मैं के चली जाओ, सारे आभुशन वहाँ छोड़ाओ, चालाक मधु ने कहा, इस प्रकार उसकी हांडी को भी बखार लगता है, यदि सारे नहीं तो कुछ आभुशन मधु को अपने हथे चड़ने की भी आचा थी, मनी मलिका उसी समय सहमत हो गई, बढ़ते होए अधकार से स्कूल के अध्यापक पर भी गंभीरता चा गई थी, किन्तो कुछ चणों के पश्चात उसने फिर वर्णन आरंब किया, कहानी का पहला भाग यहीं तक, कहानी का दूसरा और अंतिम भाग आप अगली वीडियो में सुन सकते हैं, कथा साहित्ते में इसी परकार अपना सुन्दर साथ हमेशा बनाए रखिए, धन्यवाद